बच्चों, स्वागत है आपका master mantra youtube channel पर। मेरा नाम है रविकांत सिंह और आज की वीडियो में हम लोग Class 8 Rainbow का lesson 15 the glorious sports women of India का EXERCISE यानी कि QUESTION ANSWER करने वाले हैं। तो वीडियो को अभी लाइक कर दें और हर चैप्टर के हिंदी ट्रांसलेशन और EXERCISE आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे हर क्लास के, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 1 के तरफ, जिसमें नीचे दिए हुए क्वेश्चंस के आपको आंसर लिखने हैं। जिसमें पहला क्वेश्चन है, who is known as the golden girl of Indian badminton, यानी भारतीय बैडमिंटन की गोल्डन गर्ल के नाम से किसको जाना जाता है। तो इसका आंसर आप लोग लिख लेंगे, Saina Nehwal is known as the golden girl of Indian badminton, यानी साइना नेहवाल को भारतीय बैडमिंटन के गोल्डन गर्ल के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, who is the highest run scorer in women's international cricket, महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन स्कोर करने वाली कौन है, उनका क्या नाम है। तो इसका नाम लिख लेंगे, Mithali Raj is the highest run scorer in women international cricket. Mithali Raj women's international cricket में सबसे ज़्यादा रन स्कोर करने वाली महिला है। तो अगर आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत तेज़ बता रहा हूं तो आप वीडियो को पॉज कर लेंगे और आराम से लिख लेंगे। उसके साथ साथ मैं आपको क्वेश्चन का अर्थ भी बताते हुए चल रहा हूं, आंसर भी बताते हुए चल रहा हूं और आंसर का अर्थ भी बताते हुए चल रहा हूं। अगला है, who is your favourite sports woman and why, आपकी फेवरेट स्पोर्ट्स वुमन कौन है। तो आपकी अलग अलग हो सकती है, आप किसी का भी लिख सकते हैं। वैसे आपके कन्वीनियंस के लिए एक यहाँ पर आंसर अरुणिमा सिन्हा का मैंने लिखा हुआ है, तो आप इसका मैं बता देता हूँ, आप इसको भी लिख सकते हैं। Arunima Sinha is my favourite sports woman because even after losing her leg, leg यहाँ पर हो जाएगा, हर के बाद आप लेग लिख लेंगे। After losing her leg in an accident she did not lose her adventure and sporting spirit. ठीक है, यानी कि अरुणिमा सिन्हा मेरी फेवरेट स्पोर्ट्स वुमन है क्योंकि एक एक्सीडेंट में अपने लेग को, अपने पैर को खोने के बाद भी वो उनका एडवेंचर यानी कि और स्पोर्टिंग स्पिरिट जो है, उस एडवेंचर और स्पोर्ट का जो जज्बा है उन्होंने उसको नहीं खोया। She went on to become first Indian female amputee to climb Mount Everest, यानी कि वह भारत की पहली विकलांग महिला बनी जो कि माउंट एवरेस्ट की चोटी को टच की, उस पर चढ़ी। तो इसीलिए अरुणिमा सिन्हा मेरी फेवरेट स्पोर्ट्स वुमन है। हर के बाद यहाँ पर लेग जरूर लिख लेंगे, ठीक है।
अगला है what qualities can be learned on the sports ground. Sports ground पर यानी खेल के मैदान पर कौन कौन सी क्वालिटीज़ आप सीख सकते हैं, कौन कौन से गुण सीख सकते हैं? तो इसका आंसर लिख लेंगे qualities like team spirit, leadership, decision making ability and flexibility can be better learned on the sports ground. Sports ground पर आप टीम स्पिरिट यानी टीम का जज्बा, लीडरशिप यानी कि नेतृत्व, डिसीजन मेकिंग एबिलिटी यानी कि निर्णय लेने की एबिलिटी और फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचीलापन better learn on the sports ground. ये सारी चीज़ें आप अच्छे से स्पोर्ट्स ग्राउंड पर ही सीख सकते हैं। अगला है what do you do in order to encourage girls to take up sports, यानी कि गर्ल्स को स्पोर्ट्स लेने के लिए, खेलों में भाग लेने के लिए आप कैसे उनको इनकरेज करते हैं, उनको कैसे प्रोत्साहित करते हैं। तो इसका आंसर लिख लेंगे I cheer for my country's women cricket team in matches. ठीक है, जब मेरे देश में महिला क्रिकेट होता है तो मैं अपनी टीम के लिए चीयर करता हूँ, उनका उत्साहवर्धन करता हूँ, खुश होता हूँ। I also encourage my younger sister to concentrate on her favourite game. मैं अपनी छोटी बहन को भी इनकरेज करता हूँ, प्रोत्साहित करता हूँ कि वह अपने फेवरेट गेम पर ध्यान दे, उस पर कंसंट्रेट करे। Sports as much as she concentrate on her studies, उतना ही ध्यान दे अपने स्पोर्ट्स पर जितना कि वह अपनी पढ़ाई पर ध्यान देती है। अगला है tick check the correct option, यानी जो इसमें से करेक्ट है, जो सही है, उस पर आपको टिक करना है। तो लिख लेंगे who among the following is known as queen of Indian track and field. भारतीय ट्रैक और फील्ड की क्वीन यानी कि रानी किसको कहा जाता है? तो इसका आंसर है पीटी उषा। ठीक है, अगला है MC Mary Kom is also known as, Mary Kom को और किस नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मिलियन रूपी बेबी। अगला है who is the recipient of Tenzing Norgay award. Tenzing Norgay award कौन पाया था, किसने प्राप्त किया था? तो इसका आंसर है अरुणिमा सिन्हा। अगला है who is the highest run scorer in women's international cricket. महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली कौन है? तो वो है मिथाली राज। अगला है वर्ड पावर, इसमें आपको क्या करना है, match the expressions with their meanings. ये जो दिए हुए हैं एक्सप्रेशंस हैं, इनकी मीनिंग से इनको मैच करना है। तो ब्लैक शीप, ब्लैक शीप का मतलब होता है डिस्ग्रेस टू the family हो जाएगा इसका, यानी कि इसको कुलद्रोही एक तरीके से कहते हैं। डार्क हॉर्स, डार्क हॉर्स का मतलब होता है छुपा रुस्तम से इसका मतलब होता है। इसका हो जाएगा समवन who wins unexpectedly. अगला हो जाएगा एप्पल ऑफ वंस आई, इसका हो जाएगा फेवरेट पर्सन, यानी आंख का तारा होना कह सकते हैं इसको। Bed of roses an easy situation, यानी कि एक बहुत ही आसान रास्ता कह सकते हैं बेड ऑफ रोजेस, ठीक है। अगला है read the following abbreviations and their full forms. Abbreviation का मतलब होता है शॉर्ट फॉर्म में जब कोई चीज़ लिखी रहती है और उसका फुल फॉर्म जब उसको हम लोग बढ़ा देते हैं। जैसे IOA लिखा है तो इसका इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन हो जाएगा फुल फॉर्म, ठीक है। BWF इसका हो जाएगा badminton world federation. ODI यानी one day international, ODI matches होते हैं क्रिकेट में। ICC यानी इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल और WTA होता है विमेंस टेनिस एसोसिएशन। अगला है लैंग्वेज प्रैक्टिस। लैंग्वेज प्रैक्टिस में आपको क्या करना है, put the verbs given in the brackets into the correct form and use going to. One is done for you, ठीक है। इसमें क्या करना है, it rain तो it is going to rain, ऐसे आपको लिखना है, ठीक है। इसका लिखा हुआ है। जैसा दे ईट, ईट का क्या लिखना है, they are going to eat apples, ठीक है। वी, अब हेल्प का क्या लिखना है, are going to help you. आगे लिख लेंगे I am going to wear blue shoes tonight और it is 8:30 PM, you are going to miss your train. तो ऐसे ही आप लोग इसको लिख लेंगे। आगे क्या है, complete the following sentences using through and across, यानी थ्रू और अक्रॉस का यूज करके जो नीचे सेंटेंस दिए हुए हैं इसको आपको भरना है। तो ये भर के लिखा दिया हुआ है और मैं आपको बता देता हूँ कैसे भरना है। We swam across the river, ठीक है, हम लोग नदी के आर पार तैर कर गए। We walked through the forest, forest को थ्रू हो जाएगा, ठीक है। The train was passing through the tunnel, there is a bridge across the river, they walked across on the other side of the street, he hit the nail through the wood, ठीक है। तो कहाँ थ्रू रहेगा कहाँ अक्रॉस रहेगा इसको आप लोग सही से लिख लेंगे। आगे है let's know मोर, तो कुछ चीज़ें हैं उसको आप खुद से ही करेंगे। आगे activity, write a few lines about value of games in life. हमारे जीवन में गेम्स की क्या वैल्यू है, क्या महत्व है, उसके बारे में आपको कुछ लाइंस लिखनी है। तो उसको आप ऐसे देख कर यहाँ से लिख सकते हैं। Games play a significant role in our life. जो गेम्स होते हैं, खेल होते हैं, वह हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण किरदार निभाते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण रोल प्ले करते हैं। Playing outdoor as well as indoor games enhances our focus, alertness, physical and और mental strength, team spirit and sportsmanship. ठीक है, जो आउटडोर गेम्स हो चाहे इंडोर गेम्स हो, वो हम लोगों के फोकस को बनाते हैं। ठीक है, किसी चीज़ पर फोकस करने की एक क्षमता विकसित करते हैं। अलर्टनेस, हम लोग अलर्ट रहते हैं। फिजिकल और मेंटल स्ट्रेंथ, हमें शारीरिक और मानसिक ताकत देता है खेल, और टीम स्पिरिट और स्पोर्ट्समैनशिप भी हमारे अंदर आती है। We should play games on daily basis, हमको डेली बेसिस पर गेम्स खेलने चाहिए, लगभग रोज ही गेम्स खेलने चाहिए। आगे है name of some games are given below. ठीक है, नीचे कुछ गेम्स के नेम दिए हुए हैं। Mention the names of famous players associated with these games. In games से एसोसिएटेड, मतलब इन गेम्स से रिलेटेड कुछ फेमस प्लेयर्स के नाम आपको देने हैं। जैसे टेनिस के से हो सकता है लिएंडर पेस होता है, महेश भूपति है। क्रिकेट से MS Dhoni है, विराट कोहली, युवराज सिंह। आगे फुटबॉल से बाईचुंग भाटिया है, सुनील छेत्री हैं। बैडमिंटन से ज्वाला पुलेना गोपीचंद हैं। आगे हॉकी से हैं सरदारा सिंह और धनराज पिल्ले। तो ये सारी चीज़ें आप अपनी कॉपी में नोट कर लेंगे और बुक में हो सकता है टिक भी कर लें। तो उम्मीद करता हूँ कि सभी क्वेश्चन के आंसर आप लिख लिए होंगे। अगर नहीं लिख पाए हैं तो वीडियो को पीछे करके और पॉज करके सभी के आंसर्स आप लिख लेंगे। तो वीडियो आपको ज़रा से भी हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें और हर चैप्टर के आपको हिंदी ट्रांसलेशन और EXERCISE आपको इस चैनल पर मिलते रहेंगे, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई समस्या है या सुझाव है या कोई चीज़ नहीं समझ में आई तो आप कमेंट बॉक्स में पूछें, मैं उसका जवाब ज़रूर दूंगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, अपना ख्याल रखें। Thank you, tata, bye bye.